reet level 1 में सिलेक्शन को लेकर बीएसटीसी और बीएड अभ्यर्थियों के बीच विवाद खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। बीएड अभ्यर्थियों ने सुप्रीम कोर्ट में लगाई गुहार, कोर्ट ने प्रार्थना पत्र पेश करने का आदेश दिया है। मंगलवार को बीएड वाले जो अभ्यर्थी हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जल्द मामले की सुनवाई करने की मांग की है, जिसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने याचिकाकर्ताओं को प्रार्थना पत्र पेश करने का आदेश दिया है। ऐसे में अब उम्मीद लगाई जा रही है कि जल्द ही बीएड और जो बीएसटीसी विवाद है इसके ऊपर फिर से सुनवाई हो सकती है। वहीं इससे पहले राजस्थान में रीट के लिए बीएड अभ्यर्थियों को सुप्रीम कोर्ट से झटका पहले ही मिल चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने राजस्थान हाईकोर्ट जोधपुर के फैसले को बरकरार रखते हुए बीएड अभ्यर्थियों को reet level 1 के लिए अयोग्य ठहराया था। आपको बता दें कि राजस्थान में रीट के लेवल 1 में बीएड धारियों को शामिल करने के खिलाफ बीएसटीसी अभ्यर्थियों ने 2 महीने तक आंदोलन किया था। इसके बाद में ये मामला राजस्थान हाईकोर्ट पहुंच चुका था, जहां हाईकोर्ट ने बीएसटीसी अभ्यर्थियों के पक्ष में फैसला सुनाते हुए बीएड अभ्यर्थियों को लेवल 1 से बाहर कर दिया था। इसके बाद में एनसीटीई ने बीएड अभ्यर्थियों के समर्थन में सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी राजस्थान हाईकोर्ट के फैसले को बरकरार रखा था। देखिए, एनसीटीई का जो नोटिफिकेशन है उसी से लेकर सारा विवाद है वो शुरू हुआ था, क्योंकि एनसीटीई ने साल 2018 में एक नोटिफिकेशन जारी किया था जिसमें बीएड डिग्रीधारियों को reet level 1 के लिए योग्य माना था। एनसीटीई ने यह भी कहा था कि अगर बीएड डिग्रीधारी लेवल 1 में पास होते हैं तो उन्हें नियुक्ति के साथ में 6 माह का एक ब्रिज कोर्स करना होगा। एनसीटीई के इसी नोटिफिकेशन को राजस्थान हाईकोर्ट में चुनौती दी गई। बीएड डिग्रीधारियों ने खुद को reet level 1 में शामिल करने के लेकर याचिका लगाई। इस पर फैसला नहीं हो पाया। राजस्थान सरकार ने रीट 2021 का नोटिफिकेशन जारी किया तो उसमें बीएड डिग्रीधारी अभ्यर्थियों को इस शर्त के साथ में परीक्षा में बैठने दिया गया और कहा गया कि आखिर जो फैसला है वो हाई कोर्ट के निर्णय से होगा। देखिए, कोर्ट के फैसले का क्या असर रहा। reet level 1 में बीएसटी के साथ में बीएड डिग्री धारक को भी योग्य माने जाने के ऊपर कंपटीशन बढ़ गया था। ऐसे में बीएसटीसी के इस लेवल के योग्य अभ्यर्थी वंचित रह रहे थे। इस फैसले के बाद में बीएसटीसी के उन अभ्यर्थियों को फ़ायदा होगा जो इसमें योग्य हैं। कंपटीशन कम होने से बीएसटीसी के जो भी अभ्यर्थी हैं उनको भर्ती किया जाएगा, लेकिन अब प्रक्रिया पूरी होने से पहले ही इस पूरे मामले के ऊपर जल्दी सुनवाई की मांग तेज़ हो गई है, क्योंकि रीट लेवल फर्स्ट वालों को जल्दी ज्वाइनिंग दी जा रही है, इसलिए रीट लेवल सेकंड वाले सुप्रीम कोर्ट में जो याचिका लगा चुके हैं कि उनको भी लेवल फर्स्ट में शामिल किया जाए, इसलिए इसकी जो सुनवाई की मांग है वो भी तेज़ हो गई है कि रीट लेवल फर्स्ट वालों को ज्वाइनिंग देने से पहले हमारी सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करे। तो ये एक लेटेस्ट अपडेट था। आगे और भी कोई इस भर्ती से जुड़ा हुआ मामला आता है तो सूचना आप तक प्रोवाइड करवा दी जाएगी। आप लगातार हमसे जुड़े रहिए। धन्यवाद।